ये मंदिर देखो भाई, क्या गजब मंदिर बना रखा है। यही मंदिर है जो टेढ़ा है, आप खुद इसमें शेप देख सकते हो पूरी। अभी ओवरफ्लो, अगर ओवरफ्लो नहीं होता तो नीचे तक हल्का सा दिखता ही है। चिता वगैरह को अग्नि दी जाती है, वो इसके ऊपर दी जाती है। है तो नीचे बट वो फ्लड की वजह से ऊपर कर रखा है। ये है manikarnika ghat, जो कि वो बनारस में, varanasi में काफ़ी फेमस भी है। और कहा जाता है कि चौबीस घंटे यहाँ चिता को अग्नि दी जाती है। ये रास्ता है, याद रखना हमेशा। इस गेट को ऊपर लिखा है manikarnika द्वार। ये है भाई काशी विश्वनाथ मंदिर का गेट नंबर चार। यही बिल्डिंग है जहाँ से आपको पर्ची मिलेगी काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन करने के लिए। तो भाई स्वागत है एक और नई वीडियो में। मैं रोहित और मैं हूँ अभी बनारस में, और रात का टाइम अभी साढ़े दस के आसपास का, और हम यहाँ से जा रहे हैं अपने हॉस्टल से सीधा जो काशी विश्वनाथ मंदिर का जो मेन कॉरिडोर है ना, बाहर की तरफ जो घाट की तरफ है, हम उधर जाएंगे। और वहाँ से हो सकता है कि manikarnika ghat दिख जाएगा तो वो भी दिखाएंगे बाकी। और इसमें लाइट में कुछ दिखेगा नहीं ढंग का, तो अपन फ़ोन से कोशिश करेंगे कि फ़ोन से बनाए। और वैसे ही मेरे गोप्रो में थोड़ी सी पता नहीं क्या दिक्कत आ गई, इसमें बैटरी चार्जिंग पे तो लगाई थी बट ये चार्ज हुआ नहीं। तो बाकी चल रहे हैं, यहाँ से सीधा जाएंगे अपन और सीधा मिलते हैं अब काशी विश्वनाथ का जो मंदिर का कॉरिडोर है उस साइड। ये देखो भाई, हम फिर से वापस आ चुके हैं बनारस के चांदनी चौक में, मतलब कि कौन सी मंडी थी ये? दाल मंडी, दाल मंडी में।
दाल मंडी। और रात का नज़ारा है।
और ये रात का नज़ारा, दुकानें बंद हो चुकी हैं, कुछ दुकानें खुली हैं, जैसे ये हो गई चाय की हो गई,
खाने की दुकानें बारह बारह एक एक बजे तक खुली रहेगी।
हाँ खाने की तो बारह एक बजे तक खुली रहती है। अरे इसके पैर पर चढ़ा दिया यार।
वही करो वो वैसे
तो भाई ये है दाल मंडी बनारस की। तो यहाँ से हम चल रहे हैं, यहाँ से होगा यार डेढ़ दो किलोमीटर के आसपास। तो रात का तो पैदल करने का ही सफ़र करने का मज़ा है। आठ सौ मीटर है, मेरे को डेढ़ दो किलोमीटर है भाई,
आठ सौ मीटर है भाई साहब यहाँ से, पक्की बात।
पक्की बात है। तो चलो देखते हैं भाई, पंकज ने कहा आठ सौ मीटर है, तो चेक करते हैं कि यहाँ से आठ सौ मीटर है या नहीं है। जो सुबह जो पिछली वीडियो में आपने देखा होगा, एक मैं पतली पतली गलियों में जा रहा था, जो बनारस की सबसे फेमस गलियाँ है। तो अभी रात रात हो चुकी है और रात को मैं फिर वहीं से आ, वहीं पर आ चुका हूँ। और ये वही वो ही गलियाँ, ये मैंने सुबह भी दिखाया था, दूसरी वीडियो में भी दिखाया था। तो अभी हम इन पतली गलियों से होते हुए सीधा निकलेंगे काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तरफ, जो कि बहुत ही प्यारा है और मोदी जी ने बनवाया है, तो अच्छी चीज़ है और अपने धर्म के लिए बहुत ही प्यारी है। तो चलते हैं और वहीं दिखाते हैं आपको कि कॉरिडोर कैसा बनाया गया है। सो भाई यहाँ से हम जा रहे हैं काशी कॉरिडोर की तरफ। और जो मेरी नॉलेज है, मेरे हिसाब से काशी कॉरिडोर की अगर लागत की बात करें तो भाई इसमें तीन सौ उनतालीस करोड़ रुपए लगे थे पहले फेस में, जो कि मेरे को पता है। और इसका जो इनॉग्रेशन वगैरह जो भी था वो मोदी जी ने किया था दो हज़ार इक्कीस दिसंबर के टाइम पे। बहुत अच्छी बात है कि भाई इतना सुंदर और इतना विशाल मंदिर बनाया है, सारे जितने भी घाट हैं यहाँ के इतने सुंदर बना दिए हैं कि भाई नमो घाट हो गया, manikarnika ghat हो गया, दशाश्वमेध घाट हो गया, मतलब बहुत अच्छे अच्छे घाट है वैसे देखने लायक यहाँ।
तो अभी अपन यहाँ से जा रहे हैं अपने काशी कॉरिडोर की तरफ और हो सकता है कि यहाँ से manikarnika ghat भी आपको दिखा दे। तो इस वीडियो को आप प्लीज़ एंड तक देख लेना एक बार अच्छे से।
लो भाई ये हम आ गए अब कॉरिडोर की तरफ, और फिसलन हो रही है भाई, ध्यान से आना देख के कहीं पड़े कोई। पंकज तेरी चप्पल बहुत फिसलनी है। ले भाई प्रधान हम पहुंच गए कॉरिडोर की तरफ और manikarnika ghat की तरफ। ऊपर चिताएं जल रही है, ऊपर है manikarnika ghat है तो नीचे, बट वो फ्लड की वजह से ऊपर कर रखा है। अच्छा। हाँ नीचे भी अब थोड़ा बहुत आ गया है, सुना है। हाँ तो भाई चलो नीचे की तरफ चलते हैं। ये भाई manikarnika ghat की तरफ आ गए हम, और कॉरिडोर है उधर।
हाँ हाँ उधर गाड़ी खड़ी।
जय हो भोले बाबा की। ये देखो भाई ये मंदिर है जो टेढ़ा हो रखा है, ये वो है नहीं, वो, वो उधर है, उधर है वो, ये दूसरा है। ये मंदिर देखो भाई, क्या गजब मंदिर बना रखा है, गजब मंदिर है भाई साहब। तो भाई जो कॉरिडोर है वो पीछे की तरफ है और हम manikarnika ghat जो है उससे आगे की तरफ जा रहे हैं। और फ़ोन से बना रहा हूँ, गोप्रो मेरे हाथ में, क्योंकि बैटरी ख़त्म हो चुकी है। और यहाँ मंदिर है एक, जो कि आपने सुना होगा बनारस में एक शिव का मंदिर है जो कि वो टेढ़ा है, तो उसी को मैं दिखाने ले जा रहा हूँ। तो चलो भैया हम आ चुके हैं manikarnika ghat के बाद। और ये देखो भाई कीचड़ कैसे भर गई है, फ्लड की वजह से हो रखा है सारा, ये सब कुछ फ्लड की वजह से हो रखा है। वाटर लेवल मेरे ख्याल से यहाँ ऊपर तक आया है, इसी वजह से हुआ है ये, क्योंकि ऐसा कुछ है नहीं यहाँ कि यहाँ इतनी भरी जाएगी।
यहाँ तक वाटर
हाँ ऊपर तक आया है वाटर लेवल। ये पूरा मंदिर डूब गया था ना। तो भाई आगे की तरफ चलते हैं थोड़ा सा। ये है भाई वो मंदिर जो कि अभी भी गंगा जी में आधा मंदिर डूबा हुआ है, और आप खुद देख सकते हो, आपको यहाँ से शेप पता चल रही होगी ये मंदिर कैसे यूं करके टेढ़ा है, और इसकी बहुत मानता है। अब इसके अंदर तो जा नहीं सकेंगे, अगर वाटर लेवल जो है वो नीचे होता तो ही जा सकते थे, क्योंकि अभी भी अगर इस वाटर लेवल को देखा जाए ना तो ये वाटर लेवल जितना ये भी ओवरफ्लो है अभी, क्योंकि पहले जब आए थे तो इससे नीचे था ये वाटर लेवल, ये अभी भी ओवरफ्लो हो रखा है। तो भाई यही मंदिर है जो टेढ़ा, आप खुद इसमें शेप देख सकते हो पूरी, एक साइड आपको ऐसे झुका हुआ दिखेगा। ये अभी भी है ना, ये अभी भी ओवरफ्लो है, ये अभी भी ओवरफ्लो है, नहीं तो इसमें ये मंदिर है जो टेढ़ा है, और ये अभी ओवरफ्लो, अगर ओवरफ्लो नहीं होता तो नीचे तक हल्का सा दिखता ही है।
अच्छा ठीक
आप खुद देखो शेप कैसी है, टेढ़ी है ना, झुकी हुई।
कालके मोटामोटी नीचे ছিল।
থেকে জল না, আমরা যে দেখছিলাম দূর থেকে।
गजब है भाई। तो भाई वहाँ से हम आ गए वापस और अब जा रहे कॉरिडोर की तरफ। और ये आ गया सामने manikarnika ghat. और फ्लड आने की वजह से ना, कि वो फ्लड आया था तो पानी पूरा ऊपर तक आ गया था। तो अब जितनी भी चिता वगैरह को अग्नि दी जाती है वो इसके ऊपर दी जाती है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये ऊपर की तरफ, तो यहाँ दी जाती है। ये है भाई manikarnika ghat, और जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है और बहुत ही प्यारा घाट है, एक अलग ही शांति। और दूसरी चीज़ यार, काहे का घमंड करते हो, आखिरी में सबको यहीं पर आना है। ये है भाई देख लो manikarnika ghat. सो भाई ये है manikarnika ghat, आप खुद देख सकते हो। अभी फ्लड की वजह से ये आधा आधा हिस्से में बटा हुआ है, पहले ऊपर उधर ऊपर की तरफ हो रहा है और अब जो भी है वो नीचे आ चुका है, क्योंकि अब जो पानी था गंगा जी का वो नीचे हो चुका है। तो ये है manikarnika ghat. सो भाई ये है manikarnika ghat, जो कि वो बनारस में, varanasi में काफ़ी फेमस भी है। और कहा जाता है कि चौबीस घंटे यहाँ चिता को अग्नि दी जाती है। ऐसा कुछ नहीं है जैसे गांव वगैरह में होता है कि शमशान घाट में छः बजे के बाद अग्नि नहीं दी जाती, बट यहाँ पर चौबीस घंटे चिता को अग्नि दी जाती है। कभी भी आप आ सकते हो इधर, जो भी अगर दिन का मतलब स्वर्गवास हो गया है तो ये है भाई देख लो, और काफ़ी फेमस है, आप खुद देख सकते हो। ये है पूरा manikarnika ghat. तो भाई अभी अपन गए थे manikarnika ghat और कोशिश थी कि काशी विश्वनाथ मंदिर का जो कॉरिडोर है वो भी देख लें, बट लेट हो गए थोड़ा सा, तो कॉरिडोर में जा नहीं पाए और कॉरिडोर हो गया बंद। अब उस कॉरिडोर का जो ओपनिंग टाइम है सुबह का, वो है सुबह पाँच बजे। और manikarnika ghat आपको दिखाई दिया है, बाकी अभी और जो चीज़ें आएगी रास्ते में वो सारी इसी वीडियो में दिखाएंगे, तो वीडियो को एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो भाई ये रास्ता है, याद रखना हमेशा। इस गेट को ऊपर लिखा है manikarnika द्वार, और इसके सामने ये सामने जो दिख रहा है ना, ये है काशी विश्वनाथ मंदिर, और ये गेट नंबर चार, यहीं से हमारी एंट्री हुई थी। तो याद रखना हमेशा इसके पास में ही है। अपने को जाना इधर, इधर से चलना है, आ जाओ। तो भाई यहाँ से अब चल रहे हैं अपन गोदौलिया चौक। चलो भैया, आ जाओ, देखते हैं खाने पीने का क्या क्या मिलता है, वो भी इसी वीडियो में ऐड करने की कोशिश करेंगे। बाकी तो डिपेंड है वीडियो का टाइम कितना होगा। ये है सामने गेट नंबर चार, काशी विश्वनाथ मंदिर। तो यहाँ से एंट्री होती है। जो तीन सौ रुपये वाली पर्ची कटती है ना, कि तीन सौ रुपये वाली पर्ची लेके आप जो स्पेशल दर्शन नहीं कह सकते, बस स्पर्श दर्शन बोलते हैं, तो उसकी यहीं से एंट्री होगी। और दूसरी चीज़ ये सामने जो दिख रही है ना, ये पूरी मस्जिद है अंदर, जिसके पीछे सारे कलेश चल रहे हैं। और ये है भाई काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का गेट नंबर चार, काशी विश्वनाथ मंदिर का गेट नंबर चार। तो याद रखना यहीं से एंट्री होती है, और जो नॉर्मल लाइन होगी उसकी वहाँ से एंट्री होगी सामने की तरफ रहा, तो ध्यान रखना। और ये जो लोकर वगैरह आपको जितने दिख रहे हैं ना, जैसे ये हो गया, ये हो गया, ये सुविधा फ्री होती है, बट फ़र्क इतना ही रहता है कि आप इसमें अपना सामान रख सकते हो और साथ में प्रसाद यहीं से लेना पड़ता है फिर दुकान से। ये है जी अंदर काशी विश्वनाथ मंदिर, ये देख लो। तो ध्यान रखना इस चीज़ का। और ये जो लोकर होते हैं ना बिल्कुल सेफ होते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हमने भी अपने गोप्रो वगैरह, कैमरे वगैरह, फ़ोन वगैरह सब इसके अंदर ही रखे थे। तो ये हर दुकान में मिल जाएगा जहाँ पर भी प्रसाद की दुकान होगी, तो बिल्कुल सेफ है, इस चीज़ से बेफिक्र रहना। ये जो ऑरेंज वाली बिल्डिंग है ना भाई, ये सामने की तरफ ये वाली, यही बिल्डिंग है जहाँ से आपको पर्ची मिलेगी काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन करने के लिए। करना चाहो तो आप नॉर्मल दर्शन भी कर सकते हो नॉर्मल लाइन में, लेकिन अगर आपको लगे कि हाँ भाई भीड़ है, दो चार घंटे में नंबर आएगा, तो आप ये बिल्डिंग याद रखना। ये सामने लिखा है Shri Kashi Vishwanath temple help trust help centre, यहाँ से मिल जाएगी। और ढाई सौ रुपये की टिकट कर दी है, पिछली बार तीन सौ रुपये की थी, क्योंकि उसमें तीन सौ रुपये में आपको प्रसाद भी मिलता था, बट अब इन्होंने वो प्रसाद बंद कर दिया, पता नहीं क्या वजह होगी, यही जाने। बाकी ढाई सौ रुपये पर पर्सन की पर्ची है। तो भाई रात का समय है और इक्के दुक्के दुकान खुली है, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि जैसे ये ये हो गए पान वाले हो गए, जैसे सामने ये अपना जो सामान होता है मंदिर का या रुद्राक्ष की माला वगैरह, वो आप यहाँ से ख़रीद सकते हो। ये दुकान है, जैसे ये सारा मंदिर के सामान है, डमरू वगैरह, जोत बत्ती के लिए। तो ये दुकानें खुली है। ये देखो क्या लग रहा है, ये देखो गजब। तो भाई काशी हकीकत में रात में जगता है, ध्यान रखना।
और भाई साहब यहाँ पे साड़ी के शोरूम रात को भी खुले रहते हैं, स्पेशली लेडीज और गर्ल्स के लिए यहाँ पे रात भर साड़ियों के शोरूम खुले रहते हैं।
हाँ सा हाँ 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 तो भाई किसी चीज़ की कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सिस्टम है पूरा यहाँ भोले बाबा का, तो ध्यान रखना इस चीज़ को।
आप शॉपिंग रात को भी कर सकते हैं।
तो भाई मेन यही है, बाकी तो अभी तो चल ही रहे हैं, देखते हैं कि कहाँ तक जाएंगे। लेकिन ये है भाई काशी नगरी, देख लो, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। बाकी तो सब ओके है। और एक चीज़ और कि भाई ये मत सोचना कि रात में आप अकेले अकेले आ रहे हो, अगर सोलो ट्रेवलर हो तो भाई के सेफ है नहीं है, भाई hundred and one percent safe है, योगी सरकार है तो सब सेफ है यहाँ। और ये लगा लो अभी काशी विश्वनाथ मंदिर है, उसके बाहर जाके देखो इतनी पुलिस की तैनाती है ना, तो किसी भी तरीके से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है।
ये देखो भाई रात को भी साड़ियों की सेल लगी हुई है और सारी बनारस की साड़ियाँ आई हैं, मतलब बनारसी साड़ी जिन्हें बोला जाता है। ये देखो बर्गर पॉइंट, तो ये मतलब भाई काशी रात को जगता है। बाकी ये आपके लिए जानकारी है कि सामने जो है इसे कहते हैं गदौलिया चौक। तो याद रखना होटल स्टे वगैरह लो तो गदौलिया चौक के पास लेना, क्योंकि गदौलिया चौक हर हर खुला रहता है चौबीस घंटे और हर चीज़ के पास है। सामने देख सकते हो ये गदौलिया चौक का स्तंभ है और इसके ऊपर नंदी जी बैठे हैं। और दूसरी चीज़, ये रास्ता जाएगा दशमेध घाट, ये पूरा का पूरा, और ये रास्ता जाएगा काशी विश्वनाथ मंदिर की तरफ, और ये रास्ता ये कहाँ जाएगा? दाल मंडी, करेक्ट, ये रास्ता जाएगा दाल मंडी और ये जाएगा अस्सी घाट। तो चारों तरफ चलता है ये रास्ता, याद रखना भाई। ये है गोदौलिया चौक, यहाँ से चल रहे हैं, आगे देखते हैं कहाँ जाएंगे। बाकी तो सब बढ़िया ही है। तो भाई ये वीडियो थी manikarnika ghat दिखाने के लिए बनाई गई थी स्पेशल, और जितना हो सका manikarnika ghat हमने दिखाई दिया है। बाकी तो अपना क्या बोलते हैं, काशी जो कॉरिडोर था कॉरिडोर बंद हो गया, सुबह खुलेगा पाँच बजे। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, राम राम, हर हर महादेव।